सत श्री अकाल दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का welcome है Poonam Kaur Recipess में।
तो दोस्तों, आम का सीज़न चल रहा है और ऐसे सीज़न में आम की बहुत बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ खाने में मज़ा आता है। तो आज मैं एकदम यूनिक सी रेसिपी आपके लिए लाई हूँ। इसे हम आज देखेंगे किस तरह से बनाएंगे, पर उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं ताकि आपके पास मेरे हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आ सके। तो चलिए शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कढ़ाई ले ली है, उसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच देसी घी। आप चाहें तो यहाँ पे ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट घी से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप सेवइयाँ। ये जो है रोस्टेड सेवइयाँ हैं, रोस्टेड वेमसली जिसे कहते हैं, वो हमने इसमें डाल दी। और तीन से चार मिनट तक अच्छी तरह से हम इसे घी के साथ भुनेंगे, जब तक ये अच्छी तरह से इसमें से बढ़िया सी खुशबू नहीं आने लग जाती तब तक। तो ये देखिए काफ़ी अच्छी तरह से इसको हमने भून लिया है और हल्का हल्का जो इसका कलर है वो भी चेंज हो चुका है। तो इस स्टेज पर गैस का फ्लेम कर देंगे लो और अब हम इसमें डालेंगे दूध। तो यहाँ पे मैंने डाला है एक लीटर दूध। दोस्तों ये जो दूध है मैंने सुबह एक बार बॉईल कर लिया था, पर उसके बाद फ्रिज में थोड़ी जगह नहीं थी तो मैंने इसे फ्रीज़र में रख दिया, तो थोड़ा सा ये जम गया है। बट यहाँ पे मैंने बॉईल किया हुआ दूध ही इस्तेमाल किया है और आप भी कोशिश कीजिएगा कि दूध को एक बार पहले अच्छी तरह से बॉईल करने के बाद यूज़ कीजिए। अब यहाँ पे दूध हमने डाल दिया। अब हम गैस का फ्लेम करेंगे लो टू मीडियम और इसे तब तक पकाएंगे जब तक ये जो है दूध आधा ना हो जाए, थोड़ा सा गाढ़ा गाढ़ा होने लगे, जो हमने सेवइयाँ डाली हैं वो ऊपर तैरने लगे, तब तक हमें इसे कुक करना होगा। इसी बीच आप देखेंगे कि दूध के ऊपर इस तरह से जो मलाई आती जाएगी ना, उसे हम दूध में मिक्स करते जाएंगे। ऐसा करने से थोड़ा मलाईदार भी होगा और क्रीमी और रिच इसका टेक्सचर आएगा, बहुत ही बढ़िया लगेगा दोस्तों। जैसे हम ओवरऑल पहले खीर बनाते हैं ना, पहला प्रोसेस तो पूरा वही है, हमें उसी तरह से इसे पकाना है। तो अब जो है काफ़ी देर हो चुकी है, जो हमारी सेवइयाँ हैं वो भी अच्छी तरह से फूल चुकी हैं, दूध की भी क्वांटिटी आधी हो चुकी है। तो बस इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे चीनी। तो सात से आठ बड़े चम्मच हम इसमें चीनी डालेंगे। चीनी काफ़ी अच्छी मात्रा में डालेंगे, एकदम परफेक्ट मीठा होता है ना, तो ये बहुत ही अच्छा लगता है। तो थोड़ी अच्छी मात्रा में हम इसमें चीनी डाल देते हैं और उसके बाद हम इसे मिक्स करेंगे एक से दो मिनट के लिए और फिर हम गैस का जो फ्लेम है उसको बंद कर देंगे। बस हम इसे इतना हल्का सा पकाएंगे जो चीनी है मेल्ट हो जाए और इसमें घुल जाए। दोस्तों हमारा फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो चुका है। ओवरऑल हमने यहाँ पर इसकी खीर बना दी है। तो ये हो जाने के बाद आप इसे अच्छी तरह से ठंडा होने दीजिए। उसके बाद आप इसे फ्रिज में रख दीजिए, बहुत अच्छी तरह ठंडा हो जाए।
जब तक हम यहाँ पे मैंने एक आम ले लिया था, कोई भी आम लें पर बहुत अच्छा मीठा होना चाहिए, ये आप इस बात की पूरी पूरी कोशिश कीजिएगा। मैंने यहाँ पर एक ही आम ले लिया है और उसकी पल्प को अलग करके इस तरह से उसको मिक्सर जार में पीस कर उसकी एक पेस्ट बना ली है। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा मीठा आम था, तो इसका कलर भी कितना बढ़िया सा लग रहा है। तो बस ये पल्प हमारी रेडी है और दो घंटे हो चुके हैं, दूध अच्छी तरह से मेरा ठंडा हो चुका है। ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरह ठंडा हो चुका है, थोड़ा गाढ़ा भी हो चुका है। अब इस स्टेज पर हमने जो मैंगो की पल्प बनाई थी वो हम इसमें डाल देंगे। दोस्तों इसका जो फ्लेवर है बिल्कुल बदल ही जाएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। ये देखिए ये सारी पल्प हमने इसमें डाल दी और उसके बाद हम इसे बढ़िया से करेंगे मिक्स। यहाँ पर आप इसे थोड़ा सा टेस्ट भी ज़रूर कीजिएगा मिक्स करने के बाद। अगर आपको लगे कि चीनी कम है तो थोड़ी सी पाउडर शुगर आप इसमें मिला सकते हैं। मैंने आपको इसीलिए स्टार्टिंग में ही कह दिया था कि आप थोड़ी दूध में चीनी ज़्यादा डालिएगा ताकि जब हम इसमें मैंगो की पल्प भी डालें तो बिल्कुल बैलेंस हो जाए, फीका ना लगे। अच्छा मीठा होगा तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा। आप देखिए इसे अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर लिया है तो काफ़ी अच्छा गाढ़ा भी लग रहा है और इसका कलर देखिए दोस्तों कितना बढ़िया सा हो चुका है ना, केसरी टाइप का रंग हो गया है। तो बस हमारी ये mango kheer बनकर तैयार है। ये मैंगो का एक डेजर्ट है दोस्तों, आप इसे ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगी। और जब आप इसे सर्व करने वाले हो ना तो एकदम ठंडा करके सर्व कीजिएगा, बहुत एकदम आइसक्रीम जैसा क्रीमी क्रीमी और रिच फ्लेवर लगता है इसका। तो अब यहाँ पे हम इसे सर्व कर लेते हैं। ये देखिए अच्छी सी थिक हो चुकी है और काफ़ी अच्छी क्रीमी क्रीमी लग रही है। तो आप इसे सर्व कीजिए ठंडा ठंडा और आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। मुझे उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर रेसिपी पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। साथ ही अगर आप इसे ट्राई करें तो कमेंट्स में भी मुझे लिखकर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अब लास्ट में हम इसे सर्व करेंगे और थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स के साथ गार्निश करेंगे। ये ठंडा ठंडा कूल कूल बिल्कुल रेडी है।